अलो गाईस आज इस वीडियो में बात करने वाला हूँ रेड्मी नोट 5 प्रो की ओफिशल है वोग OS 3.7 की अपडेट के बारे में तो यहां पर हमें क्या कुछ देखने को मिलता हूँ उसके बारे में आप बताने वाला पाफोमेंस तो थोड़ी बहुत यहां पर जो नॉर्म फीचेस कौन कौन से एड़ किएगे उसके बारे में आपको यहां पर बताने वाला तो पूरी वीडियो ज़रूर देखना और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो और साथ सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अप्लो इन्हेक्स जो हमारा इंफोर्सिंग देखने को मिल जाता है बाकि Android आवारफोन में यहां पर देखने को मिल जाता है वह को त्रेपोंट सेबंड पांच जुलाज 2020 सेक्यूर्टी पैस मिल जाती है और बाकि बात करें स्टेटस बार के टोगल की ति यहां पर जो हमारा एक न चैनल संद रिकोर्ड कर पाएंगे 60 fps तक जो ये रिकोर्डिंग करता है बागी कोल की बात करें तो कोल यहां पर वॉल्टी विल्कुल एक से काम कर रहा है और साथ-साथ यहां पर आप पॉल रिकोर्डिंग भी करपाऊ तो है वनिश्या वाले पूत है जी अंखलेट वाले पे उनक्लूड रिकोर्डिंग आपको नहीं मिलेगा बाकि हम बात करते हैं बीडियो इस तरीके से यहां को मिल जाता है पोाल्यटे विडियो क्त क्वालिटी हमारी 1080 60fps 4K 30fps तक की देखने को मिल जाती है Gcam की बात करें तो Gcam हमारा बिल्कुल इस तरीके से काम कर रहे हैं यहां पी और TR camera जो की version 7 इसका latest आया है वह भी बिल्कुल इस तरीके से यहां पर काम कर रहा तो आप यूज कर पाएंगे बाकि यहां पर हम बात करते हैं प्लेश्टोर की तो प्लेश्टोर हमारा certified देखने को मिल जाता है और यहां पर मिल जाता है बाकि music player आपको थर्ड़ पार्टी प्लेश्टोर से इंस्टोल करके यूज करना पड़ेगा और banking app की बात करें तो GP हमारा बिल्कुल इस तरीक से यह कर पाएंगे सेटिंग की बात करें तो connected device के अंदर चलते हैं कास्ट की बात करें तो कास्ट हमारा बिल्कुल इस तरीक स्काम करें जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं तो कोई भी दिकर देखने को नहीं मिलती है एन चलते हैं एक configuration center के अंदर यहां पर status bar के अंदर यहां आइकन है तो यहां पर हम चलते हैं और status bar आइकन के अंदर चलते हैं तो यहां पर आप चलोगे तो यहां पर जो है हमारा वह एंटी जो कि जैसे कि आप देखने को मिल जाता है यह आपको new add किया गया और वह वाइपाई तो यहां पर आपको add कर दिएगे इस update में तो दो आ आपको कुछ इस तरीक देखने को मिल रहा है status bar अगर हम इसको इनेवल करते हैं तो यहां पर जो टोगल्स है आपको देखने को थोड़ा बुद मिल जाता है इस तरीक इस देखने को मिलने वाला है बाके नीचे आपको कोई columns रो यह सारे settings आपको मिल जाती status bar आइकन हो गया running service आइकन हो गया तो यह सारी सीजर है जो कि आपको देखने को कि हमें मिल जाती quick settings में बात करते हैं lock screen के तो यहां पर हमारा जो है lock screen में आपको कोई भी changes फिलाल देखने को सब्डेट में नहीं मिलता है and admin display की बात करें तो always zone हमें यहां पर देखने को मिल जाता है जो कि बि यहां पर मिल जाता है यहां पर sensitivity setting मिल जाती है बागे त्री बिटन navigation के अगर हम बात करें यह भी जो है मारा बिल्कुल यहां पर काम कर रहा है तो जैसे कि आप देख सकतो फिलाल कोई भी दिकर देखने कि इसमें हमें नहीं मिलती है और आप अच्छी तरी जो है use कर पाएं बात करते हैं जैसे की तो यहां पर आपको जंप टू कैमरा मिल जाता है और सिक्टम नविगेशन आपको यहां भी देखने को मिलता है बाकि नीचे आपको इसक्रीन सोट में जाता है जो के त्री फिंगर स्क्रीन सोट एं नोटिफिकीशन की बात करें तो यहां पर हमारा charging LED नोटिफिकीशन LED बिल्गों इसक्रीट काम करा है एज लाइटिंग में आपको न्यू फीचर देखने को मिलने वाला जो कि लाइड व्यू तो लाइड व्यू के अंदर आपको देखने को मिलने वाला इस अपडेट में यहां पर ब्लॉक सेंसर आपको देखने को मिलने व सेंसर यहां पर हम बात करते हैं स्क्रीन की स्क्रीन नॉर्मली जो हमें पहले देखने मिलता तो वही देखने मिलने वाला है और बात करते हैं यहां पर फुल ब्राइडनेस पर प्ले करने के बाद 64 पर जो है बैटरी यहां पहुंद करते हैं तो नॉर्मली डेली लाइफ यूज करते हैं वहीं है को बैटरी देखने का मिलती है लॉट कर चो को इसका आपको यहाँ श्यम्हारा सfulness वराव फिछ तॉ मिलने दीड़ उंहला है सक और हम ए के यहां खने partnerships आउं के विए बस पता है योग करतें यहां ट्यापने में लोगतों है काम करें से लोग शह defensie फेंट को बात करें बीन जोह है बिल्कुल इसे जरी किसे यहां पे काउंठ कर रहा जाज़ेगा अब देख सकती है स्क्रीन लॉक्स का अगर हम ब neon eins 7 के अगर स्मार्ट लॉकसल सट्थ के अगर आ चीज ह्यक्डेस देखना इंघ जाते हैं पाट केंट टू बेंज़ पाँ सकूर की बात करें तो 1,31,995 हमें यहां पर मिल जाता है और अब बात करते हैं पब जी के तो पब जी के जो ग्राफिक हमें यहां पर अब एच्डी का सपोर्ट तो मिल जाता है तो हम यहां पर इसमूद एंड हाई फ्रेम रेट पर खेलने वाले हैं और आपको यहां पर पफॉमेंस दिखाने वाला हूं तो आप यहां पर देख सकते हो पब जी परफॉमेंस कैसी आपको मिलने वाली इस अपडेट में तो अपडेट में इससे पहले वाला अपडेट सही था कोई दिकत नहीं लेकिन इस अपडेट में अगर आप देखोगे तो किस तरीके से जो है आपको देखने को मिलने वाली है यह कुछ जादा ही खराब हो गया है पब जी के लिए फिलाल डेली लाइफ यूज करना चाहते हो आपको क्या करना इसे करना करना कर आप गेम खेलते हो यह फिलाल को नहीं मिलने वाली है तो बागी चीजह तो यहाँ पर सही है फिलाल कोई दिकत नहीं था लेकिन यहां पर PUBG पर आते ही आपको जो है कितनी खतरनाग खराब बाली जो है पॉपोमेंस मिलेगी कि आप तुरंत वाप इस रेटन मार दोगे तो फिलाल अभी गेमिंग अगर आप करना चाहते हो तो फिलाल इसको इंस्टोल ना करो तो ही वेटर है और भी रोम है उनको आप ट्राइब कर सकते हो गेमिंग के लिए बाकि फिलाल यहां पर जो है इसके तो मुझ के लिए तिहाई सारी चीज़ेशे थी और अगर आपका कुछ सेजेशन या कुछ आपको पूछना है तो आप कूछ सकतो कोमेंड में बाकि यहां पर अगर आप ब पनीला वाला ट्राइब कर रहा हूं और यहां पर आप देख तो अगर बोट बोट से भी लड़ोगे तो उसको भी मारने में टाइम लग जाएगा कितना लैग हो आप देख सकतो कभी कबार एक से दो सेकेंड के लिए फ्पीस बिल्कुल 32 इस तरीके से होता है कितना नोटिफिकेशन विल्को ओल पर कर लें ताकि जब भी में गली वीडियो अपलोड करूँ आप सब को नोटिफिकेशन मिल जाए और साथ साथ हमारे टेलीग्राम पर भी जॉइन हो लें वहां पर सारे अपडेट्स आपको जो है मिल जाए करें किता आज की दूंबस इतना ह कर दो क्य后 कर दो कर दो